हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं एक नई भर्ती। कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायालय जिला बलौदाबाजार छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो है सीधी भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का प्रकाशन किया गया है। इस सीधी भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का जो प्रकाशन है 30 जून 2023 को यहाँ पर किया गया है। जिला एवं सत्र न्यायालय के द्वारा आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों के श्रेणी में जो है यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं। इस पद की भर्ती के लिए आवेदन प्रस्तुत करने की जो आरंभिक तिथि है 3 तारीख सातवें महीने 2023 दिन सोमवार से 11 बजे से जो है आवेदन करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। जो भी उम्मीदवार इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं उनके लिए 18 तारीख सातवें महीने 2023 दिन मंगलवार संध्या के 5 बजे तक का जो है यहाँ पर समय रखा गया है। जिला एवं सत्र न्यायालय के अंतर्गत आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों के श्रेणी में जो है विभिन्न तरह के पदों पर जो है भर्तियां की जाएंगी, जिसके लिए महिला और पुरुष दोनों तरह के अभ्यर्थी जो है जिला न्यायालय बलौदाबाजार में रखे गए ड्राप बॉक्स के माध्यम से जो है सीधे आवेदन प्रस्तुत यहां पर कर पाएंगे। बता दें इस भर्ती के लिए छत्तीसगढ़ के मूल निवासी, चाहे वो किसी भी जिले के अंतर्गत रहने वाले हैं, महिला और पुरुष दोनों तरह के अभ्यर्थी जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों की श्रेणी में जो है यहाँ पर वाटरमैन, चौकीदार और स्वीपर की पदों पर जो है भर्तियां की जाएंगी। बात करें पदों के विवरण के बारे में तो वाटरमैन की 7 पदों पर भर्ती होगी, चौकीदार की 1 पदों पर भर्ती होगी और स्वीपर की 3 पदों पर भर्तियां की जाएंगी। तीन अलग अलग तरह के पदों पर जो है भर्तियां निकाली गई हैं, जिसमें टोटल 11 पदों पर जो है भर्तियां निकाली गई हैं। इन 11 पद की भर्ती के लिए छत्तीसगढ़ के मूल निवासी जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वही बात करें वेतन के बारे में तो जो भी अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे उनको कलेक्टर दर पर जो है प्रतिमाह वेतन यहाँ पर दिया जाएगा। वहीं बात करें भर्ती की पात्रता एवं अन्य शर्तों के बारे में तो जो अभ्यर्थी वाटरमैन, चौकीदार या फिर स्वीपर के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे उनकी जो क्वालिफिकेशन है कक्षा 5वीं उत्तीर्ण करने की होनी चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बताया गया है कि ऐसे अभ्यर्थी जिनकी क्वालिफिकेशन कक्षा 8वीं से अधिक की है वे अभ्यर्थी जो है इन पदों के लिए आवेदन प्रस्तुत नहीं कर पाएंगे। 8वीं कक्षा से उच्च योग्यताधारी अभ्यर्थियों को पात्रता नहीं होगी। यदि कोई अभ्यर्थी कक्षा 8वीं से ज़्यादा योग्यताधारी पाया जाता है तो किसी स्तर पर नियुक्ति समाप्त जो है यहाँ पर कर दी जाएगी। तो ऐसे अभ्यर्थी जिनकी योग्यता 8वीं कक्षा से ज़्यादा की है वे अभ्यर्थी जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत नहीं कर पाएंगे। वाटरमैन, चौकीदार और स्वीपर के पदों पर जो है यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसमें 5वीं कक्षा से 8वीं कक्षा पास अभ्यर्थी ही जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वहीं साथ ही साथ यहाँ पर बता दें कि जो भी अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे अपनी शैक्षणिक योग्यता के संबंध में जो है आपको यहाँ पर शपथ पत्र प्रस्तुत करना होगा। अगर आवेदक सामान्य वर्ग के हैं या फिर पिछड़ा वर्ग के हैं तो अभ्यर्थियों को 5 रुपये का स्टाम्प पेपर में जो है आपको शपथ प्रस्तुत करना होगा कि आपकी जो शैक्षणिक योग्यता है 8वीं कक्षा से अधिक की नहीं है।
अगर आवेदक अनुसूचित जाति या फिर अनुसूचित जनजाति के हैं तो उनको जो है सादे कागज में नोटरी करवा करके जो है यहाँ पर शपथ प्रस्तुत करना होगा कि उनकी जो क्वालिफिकेशन है कक्षा आठवीं से अधिक की नहीं है। तो एक बात का आवेदक ध्यान रखें कि जो भी आवेदक इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे उनकी जो क्वालिफिकेशन है कक्षा आठवीं से जो है अधिक नहीं होनी चाहिए। वहीं बात करें आयु सीमा के बारे में, तो जो भी अभ्यर्थी इनके लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं उनकी उम्र सीमा की जो गणना है 1 जनवरी 2023 की स्थिति में की जाएगी। 18 से लेकर के 30 वर्ष के अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ शासन द्वारा आपको उम्र सीमा में जो है कैटेगरी वाइज जो है छूट देखने को मिलेगा। सभी छूट को मिला करके टोटल 40 वर्ष के अभ्यर्थी जो है इन पदों के लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वही बात करें आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया के बारे में, तो जो भी उम्मीदवार इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं, आवेदन करने की जो प्रक्रिया है 3 तारीख सातवें महीने 2023 दिन सोमवार से शुरू हो गई है। जो भी उम्मीदवार इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं 18 तारीख सातवें महीने 2023 संध्या के 5 बजे तक जो है आप इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। आवेदन आपको जिला एवं सत्र न्यायालय बलौदाबाजार न्यायालय परिसर में रखे गए ड्राफ्ट बॉक्स में आपको जो है आवेदन प्रस्तुत यहाँ पर करना होगा। वहीं बात करें चयन की प्रक्रिया के बारे में, तो जो भी अभ्यर्थी आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों की श्रेणी में जो है वाटरमैन, चौकीदार या फिर स्वीपर के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे, उनका जो चयन है 50 अंकों की कौशल परीक्षा और शारीरिक दक्षता परीक्षा के आधार पर जो है यहाँ पर किया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर बता दें आवेदन प्रस्तुत करने के लिए आवेदन पत्र के प्रारूप के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है कि आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों में वाटरमैन, चौकीदार और स्वीपरों के पदों पर जो भर्ती की जा रही है, इसके लिए आवेदन पत्र के प्रारूप के बारे में बताया गया है। जो भी उम्मीदवार इस आवेदन पत्र के प्रारूप को डाउनलोड करना चाहते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके जो है आवेदन प्रस्तुत को, आवेदन के प्रारूप को जो है डाउनलोड कर पाएंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है मिल जाएगी। इस वीडियो से जुड़ी किसी तरह के आपके कुछ प्रश्न हैं तो हमें कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, अन्य लोगों के पास शेयर करना ना भूलिए और ऐसी ही रोजगार परक जानकारी के लिए चैनल से जुड़े रहिए। हम आपसे मिलते हैं एक नई वीडियो में।